तो दोस्तो हम बात करना वाले इंडियल पीमर लिग 2023 के 11 T20 मैच के बारे हैं दोस्तो हम आज के पूरी अपडेश है तो वीडियो के लास तक बने रहे हूं और आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राब करते चले ताके हर वीडियो की जनकारी आपको पूरी बिलते रहे तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले हमारे स्क्रीन पर हमारे वाटसप नमबर दिया हुआ है तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं जिससे आपको टॉस मैच सेशन के पूरी जनकारी दी जाएगे और हमारी स्टेडियम गुहार्टी असाम इंडिया में है आप बात करते हैं दोंटीमों का तीम फ़म चेक करते हैं है रिसेंटली पाँच मैच में दोंटीमों का पॉफोरमेंस क्या दिखने को मिला थो वहीं पहली टीम रास्थान रोयल्स की बात करे तो जहाँ पांच मैच मैच से तो यहां पर है क्वैली सीथ-टीम करते हैं लास्-टीम मैच बनलीके ध्रच इनमेच दिखने को मिल सकते हैं तो पहली कंप्रिजन विनिंग परसंटर की बात के तो जहाँ पर स्थान्स ओयल्स का 50% देखने को मिल रहा है तो ही डेली कैप्चल्स का 40% देखने को मिल रहा है हैवे स्कोर की बात के तो रेस्थान्स ओयल्स का 170 है तो ही डेली कैप्चल्स का 165 है अगर इसके कोटिंग बात के तो यहां पर कंप्रिजन के मामले में दुनों का इक्वालिव परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है अब आगे बढ़ते हैं चलते हैं वेदर की वार आज का मैच वेदर की से रहेगी तो मौस्टली संदी रहने वाली है 36.5 डिए की सेलसेज देखने को मिल सकती है अगर वहीं हुमेडिटी की बात करें तो 86 परसंट हैं वहीं 2 परसंट वर्स होने की चांसस रहेगी तो यह रहें आज का मैच को वेदर की रिपोर्ट अब आके बढ़ते हैं चलते हैं पीच की और आज का मैच इस पीच पर कैसा होने वाला है इस पीच का फरस्ट इनिंग का है वेस्कोर की बात करें तो इस पीच पर फरस्ट इनिंग में 195 में भी रन लग सकती है तो इस पीच पर अभी तक एक मैच खेले गया है जो एक मैच स्ट्राउंग होगी तो पींद सकते हैं उसकरा या है वहाइन और देखा जा तो स्टैटिक्स को मत्य नजा रखते हुए डेल्ली कैपिटल्स हमारे इसाफसे स्टॉंग टीम है और मैच जितने के प्रोडिटी ज्यादा रखता है तो आप लोग क्या लगते अपने भीव को कमेंट सकते हम जो मैं एंसन कीजिएगा और जाने से पहले दोस्तों लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूना बना दिया माई चैनल के साथ हो गई काई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में